Jammu Kashmir now में, जेके नाउ में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। मैं हूं वीरेंद्र सिंह चौहान। मेरे साथ जाने माने रक्षा विशेषज्ञ श्री Alok Bansal हैं और आज हम Gilgit Baltistan, भारत का या यूं कहिए कि पूर्ववर्ती Jammu Kashmir का वह एक हिस्सा जो भारत के विभाजन के समय से पाकिस्तान के गैर कानूनी कब्जे में है, आज हम उस पर बात करेंगे। Gilgit Baltistan को लेकर पाकिस्तान तमाम तरह के कुप्रयास, षड्यंत्र, साजिशें करता रहा है। भारत ने पल भर के लिए, क्षण भर के लिए स्वाधीनता से लेकर आज तक अपनी भूमि और अपने नागरिकों के उस हिस्से पर अपना दावा नहीं छोड़ा है। भारत की संसद का प्रस्ताव भी है कि जो हिस्सा जम्मू और कश्मीर का पाकिस्तान के कब्जे में है, जिसमें Gilgit Baltistan भी आता है, उसे पाकिस्तान को खाली करना चाहिए। एक बार पुनः भारत सरकार ने पाकिस्तान को इस विषय में दो टूक शब्दों में कहा है। कोरोना के संकट काल में यह कहने की, ये संदेश देने की स्थिति क्यों पैदा हुई और इस संदेश के मायने अर्थ क्या हैं, आइए जानते हैं जाने माने रक्षा विशेषज्ञ इंडिया फाउंडेशन के डायरेक्टर Alok Bansal जी से, जिनको कि न केवल Gilgit Baltistan के मामलों का जानकार के रूप में जिनकी प्रतिष्ठा है, बल्कि उन्होंने अनेक पुस्तकें भी लिखी हैं। दो पुस्तकें उनकी खास तौर पर चर्चा में आती हैं, जिसमें एक का विषय वस्तु है भारत की जो ऑक्यूपाइड टेरिटरीज हैं, भारत के जो क्षेत्र हम, हमारे हमारे नियंत्रण से बाहर हैं, दुश्मन के कब्जे में हैं। तो बंसल साहब, सबसे पहले आपका स्वागत है।
नमस्कार।
आलोक जी, ये जो भारत सरकार को हुंकार भरनी पड़ी, कहना पड़ा Gilgit Baltistan को लेकर या कहा गया, इसकी पृष्ठभूमि क्या है, क्यों आ, कहा गया है और इसके मायने क्या हैं, इसके इंप्लीकेशंस क्या हैं?
देखिए, मैं आपको दो चार चीजें बताना चाहूंगा। पहली चीज तो ये कि 15 अगस्त 1947 को ऐसा नहीं था कि Gilgit Baltistan पे पाकिस्तान ने कब्जा कर लिया हो।
जी।
15 अगस्त 1947 में ये Jammu Kashmir राज्य का अभिन्न अंग था। महाराजा कश्मीर के जो थे महाराजा हरि सिंह, उनका शासन यहाँ पर था।
जी।
आ, लेकिन उसके बाद अक्टूबर में जब से षड्यंत्र शुरू हुआ तो नवंबर के शुरुआत में गिलगित इलाके पर पाकिस्तान ने षड्यंत्र, पाकिस्तानी षड्यंत्रकारियों ने कब्जा किया और उसके बाद फरवरी 1948 से बल्तिस्तान के इलाके पे हमला हुआ।
जी।
और जो आज सीमाएं हैं ये 14 अगस्त 1948 के बाद जो है जिस तरीके की सीमा बनी उससे करीब करीब ऐसा है।
जी।
1971 के युद्ध में भारत ने करीब 800 वर्ग किलोमीटर से ज्यादा की भूमि Gilgit Baltistan क्षेत्र में वापस पाकिस्तान से आ, हमने वापस ले ली, अपनी जमीन हमने वापस ले ली।
जी।
लेकिन उसके बावजूद अभी एक बड़ी संख्या में एक काफी बड़ा भूभाग है जो Gilgit Baltistan है।
जी।
तो सन अड़तालीस उनचास के बाद से पाकिस्तान ने क्या किया, इस Gilgit Baltistan को एक उपनिवेश की तरह से इसको इसको उन्होंने ट्रीट किया। तो जो उन्होंने जो कश्मीर का एक छोटा सा हिस्सा था जो मीरपुर मुजफ्फराबाद, उसको तो एक उन्होंने आजाद Jammu Kashmir का नाम दिया, एक स्वांग रचा कि आजादी का है कि हमने इस क्षेत्र को आजाद रखा है, जबकि वो बड़ा छोटा सा हिस्सा था।
जी।
और ये जो बड़ा हिस्सा था गिलगित,
दो दो जिले दो, दो जिले होंगे कितना?
नहीं देखिए जिले तो क्या है कि उन्होंने जितने भी जिले आज भारत में हैं उनके सबके हिस्से वहां बना रखे, जैसे पुंछ आपके यहाँ है लेकिन पुंछ जिला उनके पास भी है, तो इस तरह तो इस तरीके से उन्होंने करीब दस जिले बना रखे हैं, लेकिन बहुत छोटे सा एक क्षेत्रफल है जो अधिकांश पचासी प्रतिशत जो क्षेत्रफल जो पाकिस्तान के आधिपत्य में है Jammu Kashmir का, वो Gilgit Baltistan है।
अच्छा, उनके यहां भी है। जी। जी। हम्म हम्म। जी। जी।
और इसको 1948-49 में इन्होंने कराची एग्रीमेंट किया था, जिसके बाद से इसको एक वर्चुअली उपनिवेश की तरह से रखा गया है। यहाँ ना कोई लोकल गवर्नमेंट थी ना कुछ थी, और कराची से बैठकर एक अधिकारी जो है इसके ऊपर शासन करता था।
हम्म हम्म। जी।
तो इस तरीके के हालात काफी समय तक चलते रहे। जब Gilgit Baltistan के लोगों ने इस तरीके की दमनकारी नीतियों के खिलाफ प्रदर्शन करना शुरू किया, आ, अपनी जो विरोध है इसको दिखाना शुरू किया, तो धीरे धीरे करके इन्होंने 2009 में पहली बार, उस समय ये इसको नॉर्दर्न एरियाज कहते थे, नॉर्दर्न एरियाज ऑफ पाकिस्तान, तो उसको फिर वापस उनका जो ऐतिहासिक नाम था Gilgit Baltistan का, ये इन्होंने 2009 में उनको वापस दिया।
हम्म हम्म। जी। जी।
लेकिन उसके बाद से इनकी कोशिश है कि किसी तरीके से इस इलाके को हड़प लिया जाए, क्योंकि ये भारत बहुत ही सामरिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण इलाका है।
जी।
यही वो इलाका है जो पाकिस्तान को चीन से जोड़ता है। जो चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे की बात करते हैं या काराकोरम हाईवे की बात करते हैं, ये सब कुछ इस इलाके से जाता है। अगर ये इलाका ना होता तो चीन और पाकिस्तान जो है एक दूसरे से जो जो कम्युनिकेशन हो रहा है वो नहीं हो पाता। तो ये बहुत सही बात है।
गलबाइयां नहीं डाल पाते।
और इसी के कारण क्या है कि जब से ये चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे की बात हो रही है, तो पाकिस्तान को लगा कि इस क्षेत्र को, जो कि भारत का अभिन्न अंग है, जो संवैधानिक रूप से कानूनी तौर से भारत का एक अभिन्न अंग है, इसको किसी तरीके से हथियाया जाए।
जी।
और 2018 में इन्होंने एक नया आदेश लाया, Gilgit Baltistan ऑर्डर 2018।
जी।
इसमें इसके बाद से इन्होंने Gilgit Baltistan को करीब करीब एक अन्य राज्य की तरह ट्रीट करना शुरू कर दिया है। जो पाकिस्तान के जो टैक्स लॉज हैं वो यहाँ इंप्लीमेंट कर दिए हैं, और तो और जो पाकिस्तान के अंदर एक काउंसिल फॉर इस्लामिक आइडियोलॉजी है उसका भी जुरिस्डिक्शन यहाँ कर दिया गया है।
हम्म। जी।
तो इस तरीके की कई चीजें कर दी गई हैं जिसे परोक्ष रूप से Gilgit Baltistan को एक राज्य की तरह ट्रीट करने लगे।
जी।
लेकिन अभी क्या हुआ कि जब इन्होंने बनाया ये ऑर्डर तो शायद ये कुछ चीजें भूल गए। तो अभी क्या है कि जो अभी जो Gilgit Baltistan की सरकार है, और यहाँ मैं बता दूं कि जो वहां की जो सरकार है उसके पास राज्य सरकार जितने भी अधिकार नहीं है, क्योंकि वहां का जो मुख्यमंत्री होता है, जो राज्यपाल होता है, वो सब बिल्कुल पावरलेस है।
जी।
जो जितनी भी सत्ता है Gilgit Baltistan के बारे में वो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के हाथ में होती है, क्योंकि एक Gilgit Baltistan काउंसिल होती है जिसका अध्यक्ष पाकिस्तान का प्रधानमंत्री होता है और उसमें आधे सदस्य जो है पाकिस्तान के प्रधानमंत्री मनोनीत करते हैं, वो अधिकांश डिसीजन ले सकती है।
हम्म। जी।
तो जो वहां की जो सरकार है, जो मुख्यमंत्री हैं, उनका जो दौर था, उनकी जो मतलब जो सरकार की जो वहां की जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है, जो नॉर्दर्न एरियाज लेजिस्लेटिव काउंसिल है, उसका जो टेन्योर है वो जून के महीने में खत्म हो रहा है।
जी।
तो पाकिस्तान में आज की तारीख में एक हालात ऐसे हैं कि वहां पे जब भी चुनाव होता है तो एक अंतरिम सरकार का गठन होता है। जो सरकार है उसके अंदर चुनाव नहीं होता, चुनाव एक अं, अं, अंतरिम सरकार कराती है।
चुनाव नहीं होते, कराती है। जी।
तो अब इसके बारे में इन्होंने कहा कि Gilgit Baltistan में भी एक अंतरिम सरकार होनी चाहिए और इसको लेकर के ये लोग सुप्रीम कोर्ट में गए। और इसके पीछे कारण क्या है ये भी मैं बता दूं, क्योंकि Gilgit Baltistan में जिस पार्टी की सरकार है वो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान की पार्टी नहीं है, तो वो नहीं चाहते कि शायद वहां पे चुनाव हो, तो इसलिए लेके गए।
जी।
और फिर पाकिस्तान की सर्वोच्च न्यायालय ने एक आदेश पास किया कि Gilgit Baltistan में चुनाव होने चाहिए और वहां पर एक इंटरिम गवर्नमेंट जो अस्थायी सरकार होती है बनाई जानी चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म। आनी चाहिए जी।
और ये मेरे ख्याल से भारत सरकार ने इसका बिल्कुल कड़ा विरोध किया, क्योंकि भारत सरकार ने कहा कि पाकिस्तान और पाकिस्तान की न्यायपालिका का कोई भी जुरिस्डिक्शन नहीं बनता Gilgit Baltistan के ऊपर। ये भारत का अभिन्न अंग है, हमारा अभिन्न अंग है, इसमें पाकिस्तान या पाकिस्तान की न्यायपालिका का कोई रोल ही नहीं है। तो क्यों ये पाकिस्तान की न्यायपालिका इस तरीके का आदेश पास कर रही है? और हमने कहा कि पाकिस्तान को ये इलाका जो हमारा इलाका है इसको तुरंत खाली कर देना चाहिए, ये भारत का अभिन्न।
जी। इस इस तरह का जो संदेश है सरकार के सरकार की ओर से एक वक्तव्य के रूप में पहले इससे पहले कब आया था, आपकी स्मृति क्या कहती है? एक प्रश्न मेरा यह है, और दूसरा ये इसके साथ ही जुड़ा हुआ है, इसी क्रम में आप इसका उत्तर भी अवश्य दें कि पाकिस्तान का सुप्रीम कोर्ट तो अब से पहले भी वही था, और पूर्व में पाकिस्तान का सुप्रीम कोर्ट Gilgit Baltistan के मसले पर भिन्न राय रखता रहा है, इवन अपनी जुरिस्डिक्शन के बारे में खुद अन्यथा कहता रहा है। ये स्थिति भी जरा हमारे देखने वालों को जो Gilgit Baltistan को समझना चाहते हैं उनके उनके सामने जरा आप समझाएं उनके कि मा, माजरा क्या है।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि सर्वप्रथम जो भारत ने इस बात को पुरजोर तरीके से कहा, वो जब था जब प्रधानमंत्री ने लाल किले की प्राचीर से Gilgit Baltistan के बारे में और पाक अधिकृत Jammu Kashmir के बारे में बात कही। उन्होंने कहा कि ये हमारा अभिन्न अंग है, यहाँ के लोगों के प्रति हमारी संवेदनाएं हैं।
जी।
तो उसके बाद से जो है हमने इस इलाके पे ध्यान दिया। जहां तक सवाल जुरिस्डिक्शन का है, ये बात सही है कि पहले पाकिस्तान की सर्वोच्च न्यायालय कई बार कह चुकी है कि Gilgit Baltistan पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, पाकिस्तान के संविधान में Gilgit Baltistan का कोई उल्लेख नहीं है, तो वहां पे उसका जुरिस्डिक्शन नहीं है।
हम्म हम्म।
यहाँ पे एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जो मीरपुर मुजफ्फराबाद का इलाका है, जिसे पाकिस्तान आजाद Jammu Kashmir कहता है, वहां पे भी एक सुप्रीम कोर्ट है।
कहते हैं जी,
उस सुप्रीम कोर्ट ने एक बार आदेश पास किया था कि Gilgit Baltistan हमारा हिस्सा है, उसको हमारे से जोड़ देना चाहिए।
जी।
उसके ऊपर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि नहीं, ये नहीं देना चाहिए। उनका बड़ा आदेश बड़ा विचित्र था।
अच्छा जी।
उन्होंने कहा कि Gilgit Baltistan आजाद Jammu Kashmir का हिस्सा नहीं है, हालांकि वो Jammu Kashmir का हिस्सा है। तो एक बड़ी विचित्र स्थिति थी कि जो पाक अधिकृत Jammu Kashmir है उसका हिस्सा नहीं है, लेकिन Jammu Kashmir का ऐतिहासिक हिस्सा है और पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है। तो इन सब चीजों के बावजूद आज पाकिस्तान की सर्वोच्च न्यायालय का इस तरीके का डिसीजन देना मेरे ख्याल से बेमानी है।
हम्म हम्म।
लेकिन पाकिस्तान की जब हम न्यायपालिका की बात कहते हैं तो हमें यह समझना चाहिए कि जब भी पाकिस्तान की न्यायपालिका को झुकने के लिए कहा गया तो उन्होंने घुटने टेक दिए, क्योंकि यही वो पाकिस्तान की न्यायपालिका है जिसने यहाँ पे जो सैन्य विद्रोह हुए हैं, मिलिट्री कू हुई है, उनको भी जस्टिफाई किया है।
जी। हाँ, मौन।
उन्होंने उसको भी अब डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी के अंतर्गत में कहा है कि ये जो शासन है ये सैन्य शासन को भी मंजूरी दी है कि भाई ये सही है। तो इस तरीके की न्यायपालिका से कुछ और उम्मीद करना मेरे ख्याल से बेमानी होगा और इस कारण भारत का जो विरोध है बहुत उचित है और आवश्यक है कि अब हम Gilgit Baltistan जो कि हमारा अभिन्न अंग है, वहां के जो लोग हैं उनके प्रति संवेदना दिखाएं। इस मुश्किल घड़ी में जब वहां पे कोविड 19 का काफी संक्रमण हुआ है, भारत सरकार को, भारत के नागरिकों को वहां के लोगों के प्रति संवेदना व्यक्त करनी चाहिए, उनकी सहायता करने की हर पुरजोर कोशिश करनी चाहिए और हर अंतरराष्ट्रीय रंगमंच पर लोगों को यह बताना चाहिए कि यह भारत की भारत की जो टेरिटरी है इस पे अभी पाकिस्तान का आधिपत्य है और इसको पाकिस्तान को खाली करना चाहिए।
दोस्तों, जेके नाउ पर हम बात कर रहे हैं रक्षा विशेषज्ञ श्री Alok Bansal जी से। और Alok Bansal जी, जो जिस मटेरियल चेंज टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल किया है भारत ने अपने वक्तव्य में, वो वास्तव में एग्जैक्टली अगर उसको डिफाइन करना हो, वो क्या-क्या मटेरियल चेंज करने को पाकिस्तान उतावला या बेताब दिखाई देता है?
देखिए, जब से 2018 का आदेश आया है, उससे पहले जो है पाकिस्तान के जो टैक्स लॉज थे वो Gilgit Baltistan में नहीं एप्लीकेबल थे। उन्होंने वहां वो टैक्स लॉज एप्लीकेबल कर दिए हैं। जो काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी है उसका जुरिस्डिक्शन वहां नहीं था, वो कर दिया है।
हम्म हम्म। जी, वो आपने बताया। जी।
पाकिस्तान की जो सरकार है उसका तो परोक्ष रूप से पहले भी वहां पे काफी हद तक हस्तक्षेप था और वो चल ही रहा है।
हम्म हम्म।
लेकिन कई और भी छोटी छोटी चीजें हैं जो प्रशासनिक चीजें हैं, जो वहां के अधिकारी गण हैं, उनकी नियुक्ति गण हैं, उसमें कई चीजों में पाकिस्तान का, अब अगर आप देखें जो Gilgit Baltistan की जो सरकार है, जिस तरीके से केंद्र सरकार का दखल पाकिस्तान के अन्य राज्यों में होता है, करीब करीब उस तरीके से है। ऐसा नहीं है कि Gilgit Baltistan के लोगों को पहले स्वायत्तता या स्वतंत्रता थी, पर पहले कम से कम एक भ्रम तो बना रखा था कि दुनिया को दिखाने के लिए तो ये था कि पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है।
जी।
अब वो जो है वो रहने दे, अभी जरा सा भ्रम था वो भी खत्म हो गया है।
वो वो भी वो भी
अब पाकिस्तान पूरी पूरी तरह से छोड़ दिया, क्योंकि पाकिस्तान की तरफ से ये पुरजोर कोशिश की जा रही है, क्योंकि चीन का ये कहना है कि अगर आर्थिक गलियारा यहाँ से जाना है तो ये हिस्सा आपका कानूनी तौर से होना चाहिए, अब क्योंकि आपका कानूनी हिस्सा,
आप आ, आपकी जकड़ पकड़ उस पर होनी चाहिए।
तो इसी को लेके जो है पाकिस्तान की ओर से चेष्टाएं जारी हैं कि किसी तरीके से इस जगह को हथिया लिया जाए।
जी।
और जैसा कहा कि सत्तर के दशक से वहां पे क्या है, लोगों को बाहर से लाके बसाने का काम शुरू हो गया। जैसा कि आपको मालूम है कि पूरे Jammu Kashmir में स्टेट सब्जेक्ट रूल था, जिसके अंतर्गत बाहर के लोग वहां नहीं जा सकते थे, लेकिन Gilgit Baltistan में पाकिस्तान ने तिहत्तर में ही ये खत्म कर दिया।
अच्छा जी। हम्म हम्म।
और महत्वपूर्ण बात यह है कि वही पाकिस्तान आज 370 और 35 एक के खत्म होने के बाद जो है हाहाकार कर रहा है, जैसे बहुत बड़ी चीज हो गई, जबकि उन्होंने ये काम तिहत्तर चौहत्तर से कर रखा है उस क्षेत्र पर जिसे उन्होंने गैर कानूनी तरीके से अपने कब्जे में कर रखा है, असंवैधानिक तरीके से कर रखा है, वहां पे इस तरीके की गतिविधि।
खत्म होने पे। तीन तीन सौ सत्तर के निपटारे और पैंतीस ए के जाने के बाद जो उत्साही भारतीय नागरिक हैं वो लगातार ये कह रहे हैं, सोशल मीडिया पर उनको अपने अपने अंदाज में लोग कहते हैं, बड़ा खुला संसार है कि बस अब तो अगली अगला जो काम है ना जी निपटा दिया जाए, ये POJK को भी जल्दी से मोदी जी वापस ले लो। अब सवाल जिस तरह का अभी ये परिदृश्य पैदा हो रहा है कि वो वहां पर सुप्रीम कोर्ट के पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बहाने वहां कुछ बदलाव करने की वहां की स्थिति में Gilgit Baltistan की पाकिस्तान कोशिश कर रहा है, तो इस समय भारत के पास आपने अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर जाने का एक विकल्प कहा, वह विकल्प थोड़ा सा उसको और आप इलेबोरेट करके बता दें कि हम क्या-क्या कर सकते हैं और अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर जाने के सिवा क्या रास्ते हैं, संभावनाएं हैं भारत जो जो कर सकता है। आलोक जी।
देखिए, पहली चीज तो ये है कि वहां के जो नागरिक हैं वो भारतीय नागरिक हैं।
जी।
हमें जिस दिन ये हम इस बात को मान लेंगे, हमें उनकी समस्याओं का निदान करना, हमने वहां पे उसके लिए काफी कोशिश नहीं की है, क्योंकि वहां के जो लोग हैं, उनकी जो संस्कृति है, उनकी जो भाषाएं हैं, वो धीरे-धीरे लुप्त हो रही है।
जी।
वहां की जो संस्कृति है वो प्री इस्लामिक संस्कृति जो है बड़ी ही रिच है, उसको मतलब बहुत ही वहां की जो भाषाएं हैं बहुत ही विरल भाषाएं हैं, का, काफी कम संख्या में लोग बोलते हैं, बहुत ही कम लोग जानते हैं। तो वो चाहते हैं वहां के लोग कि वहां की संस्कृति, वहां की जो भाषाई विविधता है उसको बचाया जाए।
जी।
उसके लिए हमें कोशिश करनी चाहिए, सांस्कृतिक केंद्रों की स्थापना करके उन भाषाओं को सीखने की कोशिश करनी चाहिए। हमें उन लोगों के साथ सीधे संवाद करने की कोशिश करनी चाहिए। हमारे रेडियो स्टेशन, हमारे टेलीविजन स्टेशन उन भाषाओं में कार्यक्रम प्रसारित करें।
जी।
साथ ही साथ जो है वहां से के जो लोग हैं जो पाकिस्तान के विरोध में खड़े हुए हैं, हमें उनका समर्थन करने की आवश्यकता है। वहां के जो लोग हैं जो विदेशों में हैं, उनका समर्थन करने की आवश्यकता है। और हर उस अंतर्राष्ट्रीय मंच पर जहां मानवाधिकार की बात होती है, हमें Gilgit Baltistan के लोगों के मानवाधिकार की बात करनी चाहिए। इसके साथ ही साथ अब धीरे-धीरे जो है पाकिस्तान पे दबाव बनाना चाहिए कि इस क्षेत्र में जब कोई भी विकास की योजना बनती है जिसमें अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से पैसा लेने की बात होती है, वो ना हो पाए, उनको रोका जाए, उनको इन सब कार्यों से किसी तरीके से रोका जाए जिससे कि अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं ऐसा पैसा ना दें जिससे कि पाकिस्तानियों को वहां लाके बसाया जाए। तो वहां पे जो लोगों को बसाया जा रहा है, ये किया जा रहा है, उसके खिलाफ वो किया जाए और पाकिस्तान के ऊपर दबाव बना के रखा जाए तो जिससे कि वहां की जनता जो है भारत ये समझे कि भारत उनके हित के बारे में सोच रहा है। तो हमें वहां की जो जनता है उसके साथ अपने आप को कनेक्ट करने की आवश्यकता है, क्योंकि वो मौका आएगा जब ये हिस्सा हमारा बनेगा और उसके लिए हमें पूरी तरह से तैयार रहने की आवश्यकता
आलोक जी, महामारी के इस दौर में पाकिस्तान अपने दुस्साहस कम नहीं कर रहा है। Jammu Kashmir में हम लगातार देख रहे हैं कि आतंकी घटनाएं हाल ही के दिनों में बढ़ी हैं। महामारी उस और भी और खासतौर पर Gilgit Baltistan में भी उसका कुप्रभाव है, आपने उसका जिक्र किया है। अभी हाल का जो परिदृश्य है उसमें भारत की अप्रोच, बहुत लोगों को यह लगता है कि अभी भी हम डिफेंसिव खेलते हैं और हमको और अधिक ऑफेंसिव होना चाहिए। आपकी राय क्या है?
है। देखिए, मेरे ख्याल से भारत सरकार की जो रणनीति है वैश्विक मंच पर वो काफी ठीक है। हम ये जो हमारे जो मित्र ये सोचते हैं कि हम ज्यादा डिफेंसिव हैं, वैसा है नहीं। हम अब खुलकर जवाब देते हैं और हम जैसे एक सुसभ्य और सुसंस्कृत देश को बिहेव करना चाहिए, हम वैसे ही बिहेव करते हैं। लेकिन महत्वपूर्ण चीज ये है कि सिर्फ एक हमारी कमी रही है कि हमने यहाँ के नागरिकों की तरफ हाथ नहीं बढ़ाया है, इनकी समस्याओं की तरफ हाथ नहीं बढ़ाया है। जैसे वहां पे समस्याएं हैं, कोविड की बीमारी है, पाकिस्तान ना उनको कोई चिकित्सा सुविधा प्रदान कर पा रहा है, ना उनकी, क्योंकि एक छोटे से इलाके में 200 से ज्यादा लोग प्रभावित हुए, एक बहुत बड़ी चीज है। इनफैक्ट पर कैपिटा बेसिस पे शायद पाकिस्तान के आधिपत्य में जितने क्षेत्र हैं उसमें सबसे ज्यादा यहाँ पे लोग बीमार हैं इस बीमारी से, और उनके प्रति संवेदना, उनके लिए दवाइयां पहुंचवाना, इस तरीके के हमें कुछ कदम उठाने चाहिए। अगर पाकिस्तान मना कर दे तो भी ठीक है, क्योंकि वहां के नागरिकों को पता चलेगा कि पाकिस्तान नहीं चाहता कि उनका भला हो। लेकिन हमारी तरफ से एक गुजारिश होनी चाहिए कि हम अपने नागरिकों के लिए हम ये सुविधा प्रदान करना चाहते हैं, आप ले जाने दें तो बहुत बेहतर है, नहीं दें तो हम लाइन ऑफ कंट्रोल पे छोड़ देते हैं, वहां से चली जाएं, जैसा भी है। हम कई इस तरीके की चीजें कर सकते हैं जिससे कि वहां की जनता को पता चले कि भारत की सरकार उनके हित के बारे में सोचती है और उनका भला चाहती है।
जी आलोक जी, आप इंडिया फाउंडेशन के डायरेक्टर हैं फिलहाल और South Asian Institute for Strategic Affairs के भी आप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के तौर पर काम देखते हैं। आज की बातचीत को विराम देने से पहले मैं आपसे चाहूंगा कि आपकी जो दो चर्चित पुस्तकें हैं जिनको Jammu Kashmir को समझने के इच्छुक लोगों को जरूर पढ़ना चाहिए, मैंने एक का जिक्र किया था, एक एक का नाम से उल्लेख किया था, और दूसरी जो पुस्तक है Gilgit Baltistan and its saga of unending human right violations. चलते चलते इन दोनों पुस्तकों का के विषय में जरूर कहते चलें कि पढ़ने वाले इनको पढ़ें तो क्यों पढ़ें, क्योंकि हम ये मानते हैं कि Jammu Kashmir के बारे में जानकारी का अभाव भारत भर के अंदर वो अपने आप में एक बहुत बड़ी हम हम सब के लिए यूं कहिए चुनौती रही है। आलोक जी।
देखिए, जहां तक सवाल Gilgit Baltistan का है, मेरा हमेशा से ये मानना है कि भारत के जो क्षेत्र विदेशी शक्तियों के आधिपत्य में है उसमें Gilgit Baltistan सामरिक रूप से सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो इसलिए Gilgit Baltistan की जो हमारी किताब है Gilgit Baltistan an unending saga of human rights violation, वो आपको Gilgit Baltistan के बारे में बताती है, उसमें क्या भाषाएं बोली जाती हैं, वहां की संस्कृति क्या है, वहां लोगों की क्या समस्याएं हैं और सन सैतालीस अड़तालीस में क्या हुआ और उसके बाद से कैसा है। यह आपको इतिहास भी बताती है, क्योंकि पाकिस्तान के द्वारा एक षड्यंत्र रचा जा रहा है ये कहने का कि यह हिस्सा कभी भारत का हिस्सा था ही नहीं इतिहास में, जबकि इतिहास ये कहता है कि हमेशा से भारत का हिस्सा था, चाहे अशोक का साम्राज्य हो या मौर्य साम्राज्य के अन्य राजा हो या मुगलों का साम्राज्य हो, ये हमेशा भारत का हिस्सा था और ये भारत की हुकूमत से जुड़ा हुआ था।
जी।
तो ये तो बहुत आवश्यक है जानने के लिए। इसमें ये भी है कि Gilgit Baltistan ऑर्डर 2018 क्या है, 2009 क्या है, ये सब कुछ इसमें है, तो हमने ये कोशिश की है। जो दूसरी पुस्तक है वो और भी ज्यादा महत्वपूर्ण है, वो है ऑक्यूपाइड टेरिटरीज ऑफ भारत, कि भारत के वो क्षेत्र जो विदेशी आधिपत्य में है। क्योंकि मैंने कहा कि पिछले कई सालों से Jammu Kashmir अध्ययन केंद्र के प्रचार प्रसार के कारण अब भारत की जनता में काफी हद तक पाकिस्तान अधिक्रांत Jammu Kashmir और पाकिस्तान अधिक्रांत लद्दाख के क्षेत्रों के बारे में जानकारी कुछ बनी है। लेकिन आज भी अगर आप चीन के आधिपत्य में जो लद्दाख के क्षेत्र हैं उनके बारे में जानकारी का सख्त अभाव है।
सजगता आई है।
तो ये जो हमारी पुस्तक है ये ऐतिहासिक रूप से आपको बताती है अक्साई चिन क्या है, शक्सगाम घाटी में क्या था, रस्कम घाटी क्या है, तकदुम्बश पामीर क्या है, और तो और कैलाश मानसरोवर के पास एक भारत का एक एनक्लेव था जिसे मिंसर कहते हैं, जो 50 तक हमारे पास था, सन 1950 तक हमारे अधिकारी वहां जाके लगान वसूल करते थे, उसकी क्या स्थिति है। और साथ ही साथ एक छोटा मोटा उल्लेख उन क्षेत्रों के बारे में भी बोलती है जिसके बारे में हमारा सीमा विवाद है। तो ये पुस्तक तो मेरा मानना है कि हर भारतीय को अवश्य पढ़नी चाहिए, ऑक्यूपाइड टेरिटरीज ऑफ भारत, क्योंकि भारत के 99% से भी ज्यादा लोग आज इन क्षेत्रों के बारे में बिल्कुल नहीं जानते और पूरी तरह से अनभिज्ञ हैं इनके बारे
ए, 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 इन दोनों में से कोई पुस्तक हिंदी में भी उपलब्ध है कि नहीं आलोक जी अभी?
में। अभी हिंदी में नहीं आई है, पर आशा है कि शीघ्र आएंगी, दोनों ही किताबें हिंदी में आएंगी।
हिंदी और दूसरी भाषाओं में भी आए, इस उम्मीद के साथ आज की इस बातचीत को यहीं देते हैं विराम। सबको नमस्ते, प्रणाम।